हैलो परेंट्स वेलकमटीबीज पीड फ स्टेडी विड आरजे, आज हम साइंस के शैle के लिए लिए पेंच के लिए कुछ मुल्टीबल जैस कोस्टें बहुत इंपूडन्ट होते हैं, आज करहे फेबर में मुटीबल जैस कोस्टें यह पूछे जाते हैं तो हमारा टॉपिक है आज का मल्डबल चॉइस है चाहिड डवलप्मेंट एंड हुवन डवलप्मेंट यानि की बाल विकास और मानफ विकास से संबंदित कुछ कोश्चन्स हम आज आपसे डिसकस करेंगे ठीक है तो मैं इसमें जैसे मतलब नार्मल है जिस उससे रिलेटिड ही ये कुछ मल्टिपल चॉइस कोश्चन है ठीक इसमें पहला है विकास के प्रमुख इस्त्रोत प्रमुख छेत्र है तो इसमें विकास के आपको बहुत सारे छेत्र होते हैं शारिक है मानसिक है बौद्दिक है या यह सभी इसमें तीन आप्शन दिये है हमें मानसिक, शारिरिक, बौधिक ये सभी तो जाहिर सी बात है विकास के सारे ही छेत्र होती है शारिरिक है, मानसिक है, बौधिक है, अध्यात्मिक होता है समविगात्मक विकास होता है तो ये वालक के विकास के प्रमुख छेत्र है मानसिक, शारिक, बहुत दिक, तो आंसर क्या होगा इसका, यह सभी, छीक, नेक्स्ट है, मानव विकास का प्रमुख विश्य है, ठीक, इसमें तीन उप्षिन दिये, मानव विकास का प्रमुख विश्य है, मानव का विकास, भच्चो का विकास, व्रद्धो का विकास, यह सभ नेक्स्ट है दो वर्षे लेकर छे वर्ष तक की आयू कहलाती है पूर्वाल्य वस्ता उत्तर वाल्य वस्ता शैश्वा वस्ता या यूवा वस्ता तो दो वर्षे लेकर छे वर्ष तक की वस्ता कहलाती है पूर्वाल्य वस्ता यानि कि दो वर्षे लेकर हमारा छे दो वर्ष का विकास किष आईउ में चरम सीमा तक होता है हमारा किषौरा अवस्ता में, 18 से शुरू होती है कि 25 पर थीरे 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 चरम सीमा पर पहुंच जाता है ठीक तो 21 इसका अंसर होगा हमारा 21 वर्ज नेक्स्ट है मानव विकास को प्रभावित करने वाले तत्वों में सबसे अधिक महत्मूर तत्व है पारिवारिक वातवरन, रोग, वन्शानुक्रम तत्वातवरन, बुद्धी तो क्या है इसमें क्या कोशन पूचा है कि मानव विकास को प्रभावित करने वाले तत्वों में सबसे महत्मूर तत्व है पारिवारिक वातवरन, रोग, वन्शानुक्रम तत्वातवरन या बुद्धी तो सबसे महत्पून कौन सा तत होता हमारा वंशा नुक्रम और वातवरन तो इनका अंसर क्या होगा वंशा नुक्रम तता वातवरन ठीक नेक्स्ट है गर्भा वस्ता किन अवस्थाओं में विवाजित नहीं है, किशोरा वस्ता, भुरूना वस्ता, वीजा वस्ता या गर्भस्त शिशू की अवस्ता, तो गर्भा वस्ता की बहुत सारी अवस्ताइं होती है, गर्भा वस्ता होती है, भुरूना वस्ता है, वीजा पता हैं है किशोर आवस्था किशोर आवस्ता इक अपने क होती है ऑलग स्टेज होती है ठीक नेक्स्ट है परिवार सामचिक जीवन रता पार्षाला यह कथन किसका है तो ये मारे सामजिक जीवन की सर्वुत्तम पाड़ सला ये किसने कहा है? Next, ए हर्लोग की अनुसार प्रारंबिक शैश्रवावस्ता है जनम से 2 सप्ता तक, गर्वधान से 2 सप्ता तक जनम से 2 वर्ष तक ये गर्वधान से 2 वर्ष तक तो हरलोक की अनुसार प्रारंबी खेश्रववस्ता है जनम से दो सप्ता तक छिक कौन सी है जनम से दो सप्ता तक तो इसका आंसर क्या है जनम से दो सप्ता तक नेक्स्ट है विकास प्राणी में प्रगती शील परिवर्तन है जो निश्चित लक्षों की और निरंतर निर्देशित होता रहता है यह कथन है हरलोक का, फ्रायट का, ड्रिवेर का, मुनेश का तो यह कथन है ड्रवेर का ठीक इसमें ऑप्षन से आपके यावन प्रगती शील परिवर्तन है जो निश्चित लक्षों की और निरंतर निर्देशित होता रहता है यह किसका कथन है ड्रवेर का बच्चों के वन्शानुक्रम से संबंदि सामजिक छमताओं के विकास को कहा जाता है इसमें ऑप्षन से आपके यावन प्रगती या इनमें से कोई नहीं तो बच्चों के विकास को कहा जाता है तो बच्चे होते हैं उनकी बच्च्चों के संबंदि जो सारिक छमता जो होती है उनका जो विकास होता है उसका कुछ या उसे कुछ नहीं कहा जाता ना तो वो योवन वस्ता कहलाती है आपकी ना वो परिपक्वावस्ता कहलाती है ना वो अपरिपक्वावस्ता गहलाती है तो इसका अंसर क्या है इन में से कोई नहीं चिक तो इसका अंसर है इन में से कोई नहीं नेक्स्ट वे ऐसा मन्यत है जिनका मानव के छेत्र में अध्यान किया जाता है मानसिक रोग, कूछ रमाय उज्यन, भाषा दोस या ये सभी तो जाहिर सी बात है जो ऐसा मन्यत होते है जो हम आणव विकाश के इंतरगर्ट अध्यान करते है वो हमारा मांसी की कासी होते है, कूस हमाई जन्जमी होते है, भाषा दोस्ट भी होता है, तो क्या अंसर हुआ असका, ये सब ही, नेक्स्ट है, बारा वर्ष ए ठारा वर्ष का आयू काल कहलाता है, शैशा वस्ता, यूवा वस्ता, किशोरा वस्ता, या बाल्य वस्ता, तो बा नेक्स्ट है मानसिक विकास प्र케यर प्रारब होती है जनम से ही जनम के बाद जनम से पहले या इनमें से कोई नहीं tap yeah कि मानसिक विकास हमारी प्रारब होती है वो जनम के बात प्रारम होती है ठीक है जनम के बात कि क्या होता जब बच्चा पैदा हो जाता है उसके बाद हम उसकी मांसिक mentaly activity उस पर ध्यान देते है नेक्स बच्चे किस अवस्था में पर्या वरनण से प्रभावित होता है कि शोरा वस्ता से शैश्रा वस्ता से बाल्य वस्ता से या इन में से कोई नहीं तो क्या है इसमें कि बच्चे की विकास की चरम सीमा प्रकट होती है वाल्य वस्ता से शैश्रा वस्ता से युव वस्ता से या किशोरा वस्ता से तो जो सामजी की विकास की चरम सीमा होती है वो आपकी किशोरा वस्ता से प्रारम होती है या चरम सीमा जो प्रकट होती है वो किशोरा वस्ता में प्रकट होती है नेक्स्ट है शैश्व अवस्ता है सामन्ने अवस्ता, आत्मनिर्बरता की अवस्ता, अनुकरन की अवस्ता या समायोजन की अवस्ता तो शैश्व अवस्ता कैसी अवस्ता है समायोजन की अवस्ता नेक्स्ट है जनम के समय शिशु का औसदबार होता है 3.350 kg, 4.450 kg, 2.250 kg, 5.500 kg तो यह बच्चे की development के उपर होता है लेकिन नौर्मली बच्चे का जो आसद बार होना चाहिए वो 3.350 kg होना ही चाहिए ठीक, next है सामजी क्युकास को प्रभावित करने वाला कारक नहीं है बाल समुदाय, शायरी क्युकास, वंस्वानुकरम या खेल कूद तो खेल कूद हमारा सामजी क्युकास को प्रभावित करने वाला कारक नहीं है next है अंतरज़श्टी या सूच के सिधान्त के प्रवतक है वाटसन, थांडाइट, मेकडूगल या कोहलर तो अंतरज़श्टी और सूच के सिधान्त के प्रवतक है हमारे कोहलर next है संबंध, प्रत्यावर्द्वर्दन, सिधान्त के प्रतिपादक दे पैवलाव था वाटसन, मेकडूल, डूगल था था हैगार्टी, कॉलवर्ग या सियर्स तो क्या है संबंध प्रत्यवर्दन सिध्धान्त के प्रवर्तक है पैवलाफ तथा वार्टसन तो इसका अंसर क्या होगा पैवलाफ तथा वार्टसन नेक्स्ट है पुनरबलन का सिध्धान दिया है फ्राइड ने प्याजे ने एरिवेसन एरिक्सन ने या डॉलार या मिलर ने तो पुनरबलन का सिध्धान जो दिया है वो डॉलार तथा मिलर ने दिया है ठीक नेक्स्ट है शिशु का किर्यात्मक विकास प्रारम होता है किन से बच्चों का भावात्मक तादत में स्थापित हो जाता है खिलोनों से पुस्तकों से बच्चों से या दवाईयों से मतला बच्चों का जो होता है एमोशनली अटेजमेंट किस से होता है ज्यादा खिलोनों से तिक पुस्तकों से बच्चों को ज्यादा अभी इंटरस् होता दाईयों से भी नहीं होता किस्ते होता खेलानों से तभी तो कहते कि बच्चा कर रहो कि उसके पास खेलाने रख देने चाहिए वो खेलानों से खेलता रहता ठीक ओके थेंक्यू स्ट्रेंड आपको ही पसंद आये होंगे क्योस्चन्स छिए